ये जो मैं आपको बोर्ड दिखा रहा हूँ सर, ये हमारा जो बोर्ड है ये है हमारा induction cooktop का बोर्ड। ये यूनिवर्सल बोर्ड आता है और दोस्तों इसका जो ये कीपैड साथ में आता है, आपको पुराने वाला कीपैड निकाल लेना है। और ये जो कीपैड है ये बहुत ही अच्छी तरह चलता है और ये कंट्रोल पैनल का काम यही करेगा। दोस्तों इसे आसानी से आप 300 से 350 रुपये में किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स के शॉप से ख़रीद कर ले सकते हो। आपका induction cooktop यदि repair नहीं हो पा रहा है तो ही ये बोर्ड हम सर्किट PVC board पूरा का पूरा हम इसमें लगाते हैं। ये देखिए पूरा पैकिंग के साथ है, इसका रिव्यू मैं आपको करा रहा हूँ। ये पूरा पैकिंग के साथ है और इसको हम ओपन कर लेंगे। ये देखिए 1800 वाट का ये बोर्ड है और 300 से 350 रुपये में बड़ी आसानी से हमें मिल जाता है। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और दोस्तों बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि हमारे चैनल ताज़ा update पर आपको इसी तरह की वीडियो देखने को मिलेगी। बहुत तरह की video, electronics, electrical, induction cooker repair और motor winding, ceiling fan winding, data, सब कुछ आपको हमारे इस YouTube channel पर मिलेगा। और ये फेक वीडियो मेरे चैनल पर एक भी नहीं आपको देखने को मिलेगी।
ये 1800 वाट का जो PVC board है ये बहुत ही बढ़िया चलता है और बहुत मुश्किल से ख़राब होता है। दोस्तों इसके कंपोनेंट के बारे में भी मैं एक वीडियो और बनाऊंगा जिसमें कि पूरी जानकारी दूंगा कि कौन सा फॉल्ट आने पर आप कौन सा कंपोनेंट चेंज करें। इसलिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों मैंने इसे ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद का जो आपको मैं बता दूं, ये जो एल्यूमिनियम की शीट लगी है इसके नीचे मॉसफेट और रेक्टिफायर लगा है। ये अपने दो टर्मिनल है AC supply के, ये पॉजिटिव नेगेटिव, ये वाले फेस न्यूट्रल के अपने AC supply इनके टर्मिनल है। और जो ये वाले है यहाँ पर आपने जो इंडक्शन का कॉयल होता है ऊपर लगता है जो, वो उसे आप यहाँ जोड़ दें। ये वाले दोनों टर्मिनल है, ये पूरे के पूरे सर्किट के हिसाब जहाँ से आप निकाल लेंगे, यदि अनजान है तो उस हिसाब से इसमें जोड़े। ये कैपेसिटर लगा है, ये अपना कैपेसिटर है जो कि नॉन पोल एक कैपेसिटर आते हैं इसमें। ये 0.27 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर ये फ्रंट में लगा है। और जो चौड़े वाला कैपेसिटर देखा था आपने वो 5 माइक्रोफैराड का था। ये देखिए 0.27 माइक्रोफैराड का है, ये 1200 वोल्ट का है। इसकी पूरी जानकारी मैं आपको अलग से एक वीडियो बना कर के दूंगा, उसमें आप इसकी पूरी जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों चलिए इसको अब मैं फिट करके दिखाते हैं इसको आपको कि किस तरह से ये काम करेगा। यहाँ पर आप 18 वोल्ट का फ़ैन सॉरी यहाँ सेंसर लगेगा, यहाँ फ़ैन लगेगा। यहाँ पर आप फ़ैन लगाएंगे, 18 वोल्ट का जो फ़ैन होता है, और ये जो अपना कंट्रोल पैनल है उसके लिए यूज होता है, यहाँ लगाना आपने कंट्रोल पैनल का। ये प्रोसेसिंग इसकी आईसी है, ये कैपेसिटर है, ये इंडक्शन कॉयल है। और दोस्तों ये इंडक्शन है जो डेड पड़ा हुआ है, इसका पीवीसी बोर्ड रिपेयर नहीं हो पा रहा है, बार बार मॉसफेट भी उड़ जाता है और बड़ा पटाखा मारता है। तो दोस्तों ये देखिए, आप सबसे पहले आप इसका पीवीसी कंट्रोल पैनल को बाहर निकाल लीजिए और उसके बाद हम ये कॉयल भी अलग कर लेंगे और इसका सेंसर भी हम इसमें से, इसका पीवीसी बोर्ड भी हम बाहर निकाल लेंगे जो कि शॉर्ट हो चुका था, इसमें था ये लगा हुआ। ये देखिए ये हमारा नए वाला बोर्ड है, हम इसको इसी तरह से इसमें फिट कर देंगे। हाँ दोस्तों, हमारा ये जो पुराने वाला बोर्ड है इसमें से हम इसके जो टर्मिनल है उसको भी निकाल लेंगे और ये नए वाला बोर्ड फिट कर लेंगे। ये पुराने वाला है, ये नए वाला है, ये पुराने वाला है दोस्तों। इसको हम अब इसमें फिट कर लेते हैं और थोड़ा मैं फॉरवर्ड कर लेता हूँ वीडियो, और मैं इसको फिट करके आपको दिखा दूंगा। थोड़ा तेज़ कर लेते हैं वीडियो को ताकि मैं आपका भी टाइम बचे और वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। ये इसकी इंडक्शन कॉयल फिट कर दी है और ये सारा फिट होने के बाद ये हमारा जो पीवीसी जो इसका अगला हमारा जो कंट्रोल पैनल है उसको भी इसमें ऐड कर दिया है। अब रह गई ये बात फ़ैन की, तो फ़ैन को भी हम इसको इसमें फिट कर लेते हैं। ये 18 वोल्ट का फ़ैन होता है, 18 वोल्ट सप्लाई पे चलता है। यदि फ़ैन ना चले उसके ऊपर भी एक वीडियो मैंने बना रखी है, वो भी आपको ज़रूर अपलोड करेंगे। अब देखिए दोस्तों, इसको <clears throat> अब चेक कर लेते हैं, टेस्टिंग कर लेते हैं इसकी। तो इसको हम लगाएंगे सबसे पहले सीरीज में, और देखिए पैनल में लाइट जल गई है। इसको ऑन कर लेंगे, 1800 वाट लिखा हुआ आ गया। हमें अंदर भी दिखा देता हूँ आपको, ये फ़ैन चल रहा है और ये अपना इंडक्शन ओके हो चुका है। ये आसानी से आप 300 350 रुपये का एक सर्किट बोर्ड लेकर के, इसका मेडुलर लेकर के आप आसानी से इसको रिपेयर कर सकते हो और घर पर ही रिपेयर कर सकते हो। इसमें कोई टाँका नहीं लगाना, आपने सिर्फ टर्मिनल लगाने हैं, इसमें जो इसके कनेक्टर होते हैं वही कनेक्ट करने हैं, बाकी कुछ नहीं करना। ये देखिए पानी भी गर्म हो रहा है।